अब ये मान कर बैठे हो कि हिंदुस्तान की आजादी की स्वन जैनती आ गई, पचास साल पूरा हो गया, और मैं आपको आज ये बताने आया हूँ कि पचास साल बाद हम ज्यादा गुलाम हो गए, पहले गुलामी एक इस्ट इंडिया कमपनी की थी, अभी हमारे देश में चा किना कितना पैसा खाते हैं, एक दो उधारन में आपको समझाओं, हमारे देश में एक व्यक्ति हैं, उनका नाम है सुखराम, आजकल बहुत दुखी है, पता है क्यों दुखी है, एक दिन CBI वाले उनके घर गए, तो जिस बिस्तर पर वो सोते थे, उसके गद्दे के नीचे इसे चार करोड रूपया निकला, तो CBI वालों ने उनसे पूछा, कि चार करोड रूपया बिस्तर के गद्दे के नीचे से निकला, इसका माने, आपके बैंक बैलेंस में कितना होगा, तो केंड़ लगे हैं, नहीं मेरे पास कुछ नहीं है, तो CBI वालों को भरोसा नहीं और उनके सारे एकाउंट सीज किये तो पता चला हंड्रेट्स ओफ करोड रुपए की प्रॉपरटी उसमें से निकले तो सीबी आई वालों ने पूछा सुखराम जी ये पैसा कहां से आया तो कहने लगे भगवान ने दिया है तो सीबी आई के ओफी सर ने उनसे कहा कि भगवान आपको ही क्यों देता है मुझे क्यों नहीं देता हमको क्यों नहीं देता बाद में सीबी आई ने जब तपास की सुखराम के बारे में तो पता है जानकारी क्या मिली जानकारी मिली कि जब यह व्यक्ति हिंदुस्तान के मंत स्वधेश हुआ हमारे देश की टैलिफॉन बनाती है तो जो हाई कत आपेटरस है फोन किफों कि होने का जितने रुपई में हमको देती है घैति सवाओं कि य हुआ है सुखराम उने क्या किया कि अव नहीं लेंगे अमरेका की कमपनी का खरीदें तो अमरीका की कंपणी ने वो एपरेटर्स बेचना शुरू किया 600 रुपए में हमारे देश में बनता था 1.500 रुपए का सुखराम साहब ने वो नहीं खरीदा अमरीका से खरीद कर लाएंगे 600 रुपए में तो उससे क्या होगा अमरीका की कंपणी को जो साड़े 400 रुपए का मुनाफ़ा होगा उसमें से कुछ सुखराम साहब को कमीशन मिलेगा उसका नतीजा क्या हुआ हमारे देश की सबसे बड़ी आई टी आई नाम की कंपणी तो बंद हो गए अभी चार डिवीजन बंद होने वाले उसके छे डिवीजन है सारे देश में तो दो डिवीजन ब हम हैं क्या है लेकिन दुर्भा की क्या है इनको हमने पांच साल तक मंत्री बना के रखा तो आप सोचिए कि पांच साल में इन्होंने क्या किया होगा इस तेश कि ऐसे एक दूसरे मीर जाफर हैं उनका नाम है सुश्री जैल अलिता वो क्या थी वो तमिल नाडू की मुख्यमंत्री थी तो जब वो तमिल नाडू की मुख्यमंत्री थी न तो उसकी तनका मालूम है कितनी थी पे उसकी एक रुपए पच्चीस पैसे पर मंथ वन रुपीज ट्वेंटी फाइब पैसा पर मंथ यह उसकी सैलरी और इतनी सैलरी पाने वाले बेहन के घर में जब सीवियाई वाले पहुचे तो क्या मिला पता चालीस किलोग्राम सोना आठ सो किलोग्राम चांदी दस हजार पाच्सो साड़ियां और और सुनिये साथ हजार पाच्सो सैंडल और सुनिये और सुनिये और सुनिये चवालीस एर कंडीशनर और और सुनिये और सुनिये 191919 लिम्योजन कार और एक लिम्योजन कार की कीमत है साड़े पांच लाख रुपए इस समय तो 19 cars और आखीर में 65 करोड रुपीज कैश अब अब सुनिए कि उसको तो एक रुपए 25 पैसे पे मिलती थी परमंद इतना पैसा कहां से आया जिसको सवार रुपए तंखा मिलती हो उसके घर में 65 करोड रुपए कैश 40 किलोग्राम सोना 800 किलोग्राम चांदी 10,500 साडियां 7,500 जूते और 19 विदेशी कार इतना सब कहां से आया तो उसकी तपास जब हुई है अभी पूरी हो चुकी है तो CBI वालों ने बताया कि ये जब मुख्यमंत्री थी तमिल नाडू की तो तमिल नाडू में चंदन के जंगल है चंदन समझते हैं सेंडल वुड़ तो हजारों हेक्टियर के चंदन के जंगल इसने विदेशी कंपनियों को मुफ्त में बेच दी तो विदेशी कंपनियों ने क्या किया उसके बदले में रिश्वत खिलाई और अब वो रिश्वत खाके अब उनके ऊपर कोर्ट में केस चल रहा है पतानी कब तक चलेगा ये नहीं मालू कब उनको फासी मिलेगी ये भी नहीं मालू लेकिन इस देश में चल रहा है मीर जाफर नंबर दो देखिए क्या है एक मीर जाफर नंबर तीन है उनका नाम है लालू प्रसाद यादव अब उन्होंने क्या किया है सुनिये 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 वो इन दोनों के बाप हैं उन्होंने क्या किया 960 करोन रुपिया हजम कर गए माने इतने रुपए में बिहार के पशुओं को चारा मिलता उनके लिए भोजन मिलता गाय को बैस को बकरी को वो सारा का सारा चारे का पैसा वो खुद खा गए जो चारा गोटाला हुआ ना वो यही गोटाला है और देखो क्या दुर्भाग्या इस देश का कि जो आदमी 960 करोड रुपई की रिश्वत खाता है वो साथ साल तक मुख्यमंत्री रहा और अभी भी उसकी बीवी मुख्यमंत्री है तो आप जरा अपने आप से पूछिए ये ये मैं कह रहा हूँ इसलिए नहीं आप अपने आप से पूछिए कि इतने बड़े बड़े मीर जाफर अगर इस देश में हैं तो क्या होगा इस देश का सोचिए जरा बिचारा जो मीर जाफर था वो तो करोड दो करोड रुपई में बिका ये तो 960 करोड खाते हैं और रोज आप अख़वार पढ़िये तो कोई भी दिन ऐसा बाकी नहीं जाता जिस दिन हजारों करोड का घोटाला ना होता हूँ तो आप जरा सोचिए कि क्या इसी के लिए हमने आजादी पाई थी मनें एक मीर जाफर के कारण 200 साल गुलाम हो गए अब आजादी के 50 साल के बाद ऐसे ही मीर जाफरों को हिंदुस्तान में फिर वसे और तब दोस्तो हम सब को ये सोचना पड़ेगा कि कुछ गड़बड हो रही है इस देश में क्या गड़बड हो रही है ये सारे के सारे बड़े नेता विदेशी कमपनियों को बुला बुला के उनसे रिशवत खा खा के हिंदुस्तान को बेच रहे और क्या हो गया है ये एक बाजू में है दूसरे बाजू में एक और दूसरी बड़ी दुरगटना इस देश में चल रही है कि जिन विदेशी कमपनियों को ये नेता बुला कर लाते हैं उनका सामान कौन खरीदता है हम सब लोग खरीदते हैं माने हम भी छोटे छोटे मीर जाफर हैं तो क्या होता है कि विदेशी कमपनी का सामान हम खरीद कर लाते हैं दुकांदार को पैसा देते हैं दुकांदार क्या करता हूँ उस पैसे को विदेशी कंपणी को पहुंचाता है विदेशी कंपणी चुंकि दूसरे देश से आई है तो आपके देश का पैसा अपने देश में ले जाती है सबेरे से लेके शाम तक जितने सामान इस्तेमाल करते हैं उन में से अधिकांच सामान विदेशी कमपनी के सबेरे सबेरे सो के उठते हैं चाय पीते हैं लिप्टन टाइगर विदेशी कमपनी की ब्रुक बॉन्ड विदेशी कमपनी की टी सिटी विदेशी कमपनी की लिप्टन विदेशी कमपनी की गॉडफरे फिलिप्स विदेशी कमपनी की ताज महल विदेशी कमपनी की और कितने नाम में गिनाऊं आपको जो विदेशी कमपनियों की चाहे से भरे पड़े माने हमारा दिन शुरू होता है विदेशी कमपनी की चाहे पीकर चाहे पीने के बाद दांट साफ करते हैं तो कॉल गेट, क्लोज अप, सिबाका, फॉर हंस, ग्लीम, ग्लोब, देर सारे टूथ पेस्ट और देर सारा टूथ ब्रश उसके बाद, मेरे जैसे लोग डाड़ी बनाते हैं तो कहते हैं पामो लिव्दा जवाब नहीं क्या कहते हैं साब, कपिल देप कहता है कपिल देप देश बेचने में लगा हुआ है हम भी लगे हुए हैं उसके साथ तो घर घर में विदेशी कंपणी की शेविंग क्रीम उनके साथ-साथ बलेड विल्किंसन सॉड का विल्टेक का, सेवनो क्लॉट का आफ्टर शेव लोशन, ओल्ड स्पाइस का और पता नी क्या क्या सब उसके बाद नहाने जाते हैं तो साबुन, लक्स, लिरिल, रैक्सोना, पियर्स, कैमे, पामोलिव, पॉंड्स, जॉंसन एंड जॉंसन क्यों खरीदते हैं ये मादूरी दीख्षित कहती है जिस पे ताली नहीं बजानी चाहिए उस पे ताली बजाते है मानसिक गुलामी इतनी ज़्यादा तो घर घर में ये विदेशी कंपणी का साबुनाता है नहाने का अब नहा लिया तो कपड़े धोने हैं तो भी विदेशी कंपणी का सर्फ, रिन, एरियल, वील, माइक्रो सिस्टम, ट्रिपल फाइव, पता नहीं क्या-क्या सब और उसके बाद नहाकर धोकर घर के बाहर निकलते हैं तो कपड़ा पहनना है, रैंगलर का जीन्स, एडिडास का शॉर्ट, बटरफलाई का, बाटा का, प्यूमा का, लोट्टो का, कोल्ट का और आजकल एक फैशन चल गया, पहले मैं जब विद्यार थी था, तो एक फैशन चला, एक विदेशी कमपनी आई, उसने एकदम टाइट जीन्स, और एकदम टाइट शर्ट, बेचना शुरू किया, तो सारे देश में फैशन चल गया, एकदम टाइट जीन्स, और एकदम टाइट शर्ट और इतना चुस्त होता था कि चढ़ता नहीं था तो क्या होता था मैं देखता था कि मेरे हॉस्टल के लड़के जमीन पर लेट लेट के चढ़ाते था अब क्या हो गया है अब एक विदेशी कंपणी आई उसने एक दूसरा फैशन चला दिया एकदम ढीला पैंट और एकदम ढीली शर्ट और इतना ढीला कि एक में दो दो आ जाए अब आप किसी से पूछो कि भाई क्या पहने हुए हो कहेंगे बैगी है बैगी का माने क्या है हम नहीं मालूक बस पहने हुए हैं अंग्रेजी मेंएक शब्त थोता है उसको कहते हैं बैगर का मानूअगने होता विकारी और अमेरिकन इंगलिश में हैं बैगर सब्द का एक कौन नोटेशन की इस्तेमाल होता है या कैरू कमानी अब आप अब आप ज़रा यह सोचिए कि बैगी पहन कर आप स्मार्ट दिख रहे हैं या भीकारी जैसे दिख रहे हैं यहा और एक मिनट भी सोचने की फुरसत नहीं है कि हम क्या पहने उए जब मैं किसी नौज़वान को बैगी पहने उए देखता हूं तो पूछता हूं कि बाई काई कु यह लटकाई घूमते हो तो किया राजीव भाई शारुक खान पहनता हैं तो मैं कहता हूं शारुक खान क इसी दिन कुये में गिरेगा तो हम भी गिरेंगे मैंने इतनी दो मिनट की अकल नहीं है हम तो बैगी पहनते हैं उसके बाद स्कूल कॉलेग जाते हैं काम करने के लिए पैन पैंसिल भी विदेशी कमपनी और स्कूल कॉलेज जब निकलते हैं न उसके पहले बहुत लोग ये कहते हैं अरे यार अभी चारली का सेंट तो लगाया ही ने फिर कोई कहता यार अभी फेर अन लवली तो लगाई ही नहीं काहे को चाहिए फेर अन लवली क्योंकि गोरे पन की क्रीम है और मैं कहता हूँ अगर फेर अन लवली लगाके सब गोरे हो जाते तो धक्षुन भारत में तो कोई काला नहीं होना चाहिए अब इतना सारा सज धज के स्कूल कॉलेज पहुँचते हैं तो काम करने के लिए पैन पैंसिल भी विदेशी कंपनी के रेनोल्ड रॉटो मेक क्यों खरीदते हैं लिखते लिखते आप जिरह मुझे बताइए कि अगर लिखते लिखते सब हो जाए तो क्या होने वाला है इस्कूल कॉलेजों का और इस्कूल कॉलेज से पढ़ाई पूरी करके घर वापस जाते हैं चाय नाश्ता करते हैं वो भी विदेशी कंपनी का बिस्कूट विदेशी कंपनी का ब्रिटेनिया नैसले कैटबरीज मारी का कॉफी पिएंगे वो भी विदेशी कंपनी की कुछ लोग चाय कॉफी नहीं पीते ताकत की चीज पीते हैं बूस्ट, हॉरलिक्स, प्रोटीनेक्स, वार्न बिटा, कॉमपलॉन, मॉल्टोवा, क्यों पीते हैं पता है, टेलिवीजन पर एक विज्ज्यापन आता है, I am a कॉमपलॉन बॉई, I am a कॉमपलॉन गर्ल, जानते हैं इसका मतलब क्या है, मैं कॉमपलॉन का बेटा हूँ, मैं कॉमपलॉन की बेटी हूँ, और क्उमपलॉन क्या है, टिन का डिब्बा, अब आप जरा मुझे ये बताये, कि क्या टिन के डिब्बा के भी बेटा-बेटी हो सकते हैं, माने 100% idiosity, और उस इडियो सिटी का पेमेंट कौन कर रहा है हम कर रहे हैं और उसी इडियो सिटी पर विदेशी कमपणियों का माल बिक रहा है शाम को कभी बजार में जाएंगे पियास लगेगी पेप्सी कोला, कोका कोला, थमसप, लिमका, सिटरा, इतना सारा पानी फिर रात में घर वापस लौटेंगे किसी बच्चे को भूख लगेगी फिसका मम्मी भूख लगी तो मम्मी कहेंगी बस दो मिनएट वो मम्मी दो मिनट में सड़े मैदे की मैगी बना के देगे और उसको मैगी को खा के पेट नहीं भरता तो अंकल्स का चिप्स, रफल्स का चिप्स, होस्टेस का, टॉप रहमन का, बिनीज का, इतना सारा माल सबिरे से लेके शाम तक विदेशी कमपनी होगा आपके रसोई घर में विदेशी कमपनी गुज गई, पूर्णा, माने अब नमक भी विदेशी कमपनी का खा रहे हैं, क्यों, पता है, ताकि कभी नमक हरामी न करें उनसे, नमक उनका खा रहे हैं, आटा उनका खा रहे हैं, पूर्णा, माने इतना गिर गया है ये देश, कि अ अपना नमक भी नहीं बना सकते आटा भी नहीं बना सकते और इतना सामान जो विदेशी कमपनियों का हम खरीद रहे आपको मालूम नहीं दोस्तों क्या हो रहा है आप जब सबेरे सबेरे चाए कॉफी पी लेते हैं ना हिंदुस्तान का कबारा हो जाता है हम जब सब लोग चा चाय पैदा नहीं करती हैं चाय पैदा हमारे देश के खेड़ोत करते हैं यहां के किसान चाय पैदा करते हैं विदेशी कमपनी उनसे चाय खरीदती है चाय खरीदने के बाद क्या करते हैं जो बेस्ट क्वालिटी की चाय होती है ग्रीन लीफ टी जिसको कहते है एक एक करकर के आपको बेच देती है तो माने आप चाय नहीं पीते चाय की धूल की पैस्ट कॉलिटी प्रोडक्त आपको नहीं मिलता सबसे रड़ी क्वालिटी आपको मिलती और ये टी डस्ट का खत्रा जानते हैं क्या है ये कैंसरस होता है आपने कभी कभी सुना होगा कहीं कहीं लिखा रहता है कि सिगरेट मत पीजिए क्यों क्योंकि सिगरेट पीना हानिकारक है क्यों हानिकारक है क्योंकि सिगरेट पीने से कैंसर हो जाता है कैंसर क्यों होता है क्य चाए की धूल में भी है और काफी में भी है और कितना जहर हम पी रहे हैं तीन प्याला चाए जब हम पी लेते हैं तो एक सिग्रेट के बराबर जहर पी लेते हैं और एक प्याला काफी जब पी लेते हैं तो एक सिग्रेट के बराबर जहर हो जाता है और ये चाए काफी पीने पूरा शरीर जानते हैं क्यों आपने देखा है अफीम पीने वाले आदमी को चरस पीने वाले आदमी को अगर अफीम ना मिले चरस ना मिले तो वो दिन भर कुछ नहीं कर सकता वही हालत चाय कॉफी की हो गई है और यह चाय कॉफी मेडिकल साइंस की जानकारी के अनुसार हमा वारादेश गरम देश और गरम देश के लोगों में ब्लड प्रेशर वैसे ही हाई रहता है चाय और काफी दोनों ब्लड प्रेशर को और हाई करती है माने हम सब धीरे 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 एक जहर पीते पीते कैंसर की स्थती में पहुंच रहे हैं एक नुकसान तो अपना कर र अर्मूला है कि अगर आप चाहते हैं कि कैंसर के मरीज ना बने, आप चाहते हैं कि नशे का शिकार ना हो, आप चाहते हैं कि आपका दिमाग और शरीर पहले से ज्यादा अच्छा रहे, तो आपसे चाय काफी बंद कर दीजे. तो फिर आप करेंगे क्या पीएं दूद पीजिए गाय का पीएं तो और अच्छा कुछ लोग कहते हैं कि दूद नहीं पीएंगे माने जो बेस्ट क्वालिटी प्रॉड़क्ट है वो ही नहीं पीएंगे जहर पी लेंगे दूद नहीं पीएंगे दूद नहीं पी सकते हैं तो दही की छाच पी लीजिए दही की छाच नहीं पी सकते हैं तो नीबू का शर्वत पीजिए नीबू का शर्वत नहीं पी सकते हैं तो नारियल पानी पीजिए नारियल पानी नहीं पी सकते हैं तो संत्रे का रस पीजिए मुसम्मी का रस पीजिए शिरडी का रस पीजिए, गन्य का रस पीजिए इतनी सारी चीजें पीने पिलाने के लिए है और जिनके घर में कुछ नहीं है वो सादा गरम पानी करके पी ले best quality product गरम पानी पीएंगे तो दो बीमारियों से बचेंगे कभी पत्थर नहीं होगा, स्टोन नहीं होगा आजकल गौल स्टोन और किडनी स्टोन की इतनी प्राबलम बढ़ गई है गरम पानी पीने वालों को ये प्राबलम सबसे कम रहती है तो गरम पानी पीने में कोई खर्चा नहीं है आपका शरीर दुरुस्त रहेगा महमान को भी वोई पिलाईए और हिंदुस्तान का 5600 करोर रुपए बचेगा और तब एक बार एक विद्यार थी ने मुझसे सवाल किया हो सकता है आपके मन में भी सवाल आए कि राजी बाई जितनी चाए कॉफी पैदा हो रही है वो किसान क्या करेंगे फिर तो मैं उसके लिए ये सुझाओ देता हूँ कि जितनी चाए कॉफी पैदा हो रही है उसको 100% एक्सपोर्ट करेंगे क्यों? दुनिया में जो ठंडे देश है अमरीका, जर्मनी, फ्रांस, कनाडा इन ठंडे देशों में चाए कॉफी की बहुत जरूरत है उनको चाए कॉफी न मिले तो वो मर जाएंगे लेकिन उनके आँ चाए कॉफी होती नहीं है तो हम सारी की सारी अगर उनको बेच दें तो क्या नतीजा निकलेगा? 10,000 करोल रुपई की आमंदनी होगी 5,600 करोल हमारा बचेगा 10,000 करोल की इंकम होगी 15,000 करोल नेट बचेगा हिंदुस्तान का और ये कहा जाता है आज की अर्थव्यवस्था में कि पैसा बचाना पैसा कमाने से ज्यादा महत तो पूर है तो अगर ये 15,000 करोल बचेगा हमारा और एक करोल रुपई में हम एक कार खाना लगाएं और एक कार खाने में 100 आदमी को काम मिले तो डिर्लाक लोगों को हम काम दे सकते हैं अगर हम चाई कौफ़ी बंद करें तो चाई कौफ़ी बंद करिये हिंदुस्तान का भला हो जाएगा आपका भला हो जाएगा ऐसे ही एक दूसरा छोटा सा सुजाओ हम लोग ब्रश करते हैं कॉल गेट, क्लोज अप, सिवाका, फॉरंस क्यों करते हैं? क्योंकि सांस की बद्बू दूर करता है दांतों की सवन दूर करता है तब आप कभी-कभी ये सोचिए कि जब कॉल गेट नहीं होता था तो सबके दाथ सड़ जाते होंगे शाए और सबकी सांस में बद्बू आती होगी और हमारे दादा दादी के जमाने में तो कॉल गेट होता नहीं था तो अपने दादा दादी से पूछिए कि आप तो कॉल गेट करते नहीं थे तो दादा दादी साथ बैठते थे कि नहीं बैठते थे और तब आपको जवाब मिलेगा कि हमारे दादा दादी नीम का दातुन करते है बबूल का दातुन करते है क्यों करते हैं दुनिया में सबसे इंटेलिजेंट लोग हैं जो नीम का दातुन करते है कारण जानते हैं क्या है पहला कारण मैंने शुरू में बताया नीम का पेर आकसीजन देता दूसरा एक और जबरजस्त कारण है जब आप नीम का दातुन चबाएंगे तो आप महसूस करेंगे कि आपके मुह में लार जादा बनेगा सैलीवा जादा बनेगा दूर क्योंकि 90 तक का बीमारियां पेट की गड़बड़ी से पैदा होती पेट की गड़बड़ी ठीक रहने के लिए डॉक्टर कहते हैं आपको कि खाना चबा चबा कर खाईए क्यों क्योंकि सैलीवा जादा बनता और खाने को पचाने का काम सबसे जाला सैलीवा करता लेकिन अद्बूत है नीम का दातुन जितनी देर चबाएंगे उतनी देर सैलीवा मुह में बनेगा अपने आप बनेगा ये आजीव खुद्रत है तो जितना जाला सैलीवा बनेगा उतना अच्छा आपके लिए अच्छा है क्योंकि बविश में हिंदुस्तान का लिमड़ा अमरीका ले जाने की जरूरत पड़े तो कोई तो कानून चाहिए तो उन्होंने पहले से ही पेटेंट करवा के बैठे हुआ हम बेवकूफ लोगों को मालूम नहीं कि हर घर के सामने नीम का पेड़ लगा है ये दुनिया की अ मांगन में लगा हुआ है तो जान लीजिए 200 और 2500 किसम के वाइरिस और वैक्टीरिया आपके घर से दूर रहेंगे कभी नहीं आएंगे नीम का पेड़ जबर जबर जस्त चौकीदारी का काम करता है तो नीम के पेड़ में इतनी अद्बुत खासियत है और ये दातुन हजा है कि हम इंटेलीजेंट है है सच में उल्टा जो नीम का दातुन करते हैं वो सबसे इंटेलीजेंट है और जो कॉल गेट करते हैं वो दुनिया के सबसे बड़े इडियट है पता है क्यों कॉल गेट बनता कैसे है आपको मालूम है कि किसी को नहीं मालूम क्यों कि कॉल गेट company कभी बताती नगी कि हमने कैसे बनायाई उनके डिब़े पर कभी भी नहीं खते और call gate के डिब़े पर आईएसाई मार्क भी नहीं एग मार्क भी नहीं क्यों सब से रदी quality है इसलिए आईएसाई मार्क उसको मिल नहीं सकता तो जिस पर I.S.I. mark भी नहीं है, एग मार्क भी नहीं है, उसी को क्यों खरीद के ले आते हैं। कॉल गेट का टूथपेस्ट दुनिया का सबसे घटिया टूथपेस्ट है, क्यों? क्योंकि जानवरों के हड्डियों के चूरे से बनता। अब मैं किसी से यह कहूं कि जानवरों की हड्डियों का चूरा रोज सबेरे उठकर अपने मुझे रगड़िये। तो आप कहेंगे क्या फाल तुगी बात कर रहे हैं? और मैं कहूं कि कॉल गेट करिये, तो रोज हम करते हैं। और जानवरों के हड्डियों के चूरे के साथ-साथ उसमें एक दूसरी खतरनागक चीज़ और है, फ्लॉराइट। फ्लॉराइट नाम उस जहर का है, जो शरीर में फ्लोरोसिस नाम की बीमारी करता है। और हिंदुस्तान में पानी में पहले से ही ज़ादा फ्लॉराइड है इसलिए हिंदुस्तान में तो ये सारे पेस्ट बंद कर देने चाहिए और तीसरी एक और खतरना चीज होती है उसमें हम लोग ये महसूस करते हैं कि पेस्ट वो अच्छा जिसमें ज़्यादा से बनता है रिन और सर्फ में क्यों बनता है क्यों कि उसभी उसमें एक पदार्थ मिला जाता है जिसको तकनीगी भाष भाशा-में हम सिंधेटिक डिटरैजैंट कपडा धोने के साबन में मिला थे उसी को कॉलगेंट में भी बिलाथ जाग पैदा करने के तो मैं आप से कहूं क कपड़ा दोने के साबून से दाट साफ करिए क्योंकि उसमें सबसे जादा जाग पैदा होता है और हमारे देश में तो कुछ लोग ऐसे हैं जो आदा आदा घंटे रगड़ते रहते हैं क्योंकि जाग निकालना है उनको दुनिया का सबसे रड़ी पेस्टाप इस्तेमाल कर रहा है और एक आखरी जानकारी इसी के बारे में मैं जब यॉर्प में घोमता था तो मुझे एक बात पता चली कि यॉर्प के लोगों के दांट सबसे ज़्यादा खराब हैं सबसे गंदे दांट दूनिया में अगर किसी क तो यॉरप के लोगों के और वहां क्या है हर दूसरा तीसरा आदमी दांतों का मरीज है हर दूसरा तीसरा आदमी और सबसे जादा संख्या डॉक्टर जो हैं वहां वो दांतों के अमरीका में भी तो मैं एक बार एक डॉक्टर थे डॉक्टर जुकरसन मैंने उनसे पूछा कि आपके देश में दातों के मरीज क्यों है इतने और आपके देश में दातों के डॉक्टर क्यों है इतने तो कहने लगे कि हम दातों के मरीज इसलिए हैं क्योंकि पेस्ट रगड़ते हैं तो मैंने का बेस्ट क्वालिटी क्या है कि वो तो हमारे देश में होती नहीं तुमारे company America की लेकिन फ्लॉराइट वाला टूथपेस्ट हो यहां बेचते हैं अमरीका में नहीं बेचते हैं ताबंदी लगी हुई है डॉक्तर मना करते हैं कि इसको मत करिए फ्लॉरोसिस नाम की बीमारी हो जाएगी और जिस टूथ-पेस्ट को मना किया जाता है वही इस देशमें best quality है कहां से मिलेगा बंबई के हर स्टेशन के सामने मिलता ये गरीब लोग है ना आप देखो नीम का दातुन बेचते हैं बबूल का दातुन बेचते हैं अगर इनका दातुन आप खरीदोगे तो आपका पैसा किसी गरीब के पास जाएगा तो इस देश के गरीबों को कि कर दका तो 1 आइटी मैं एक लड़का खरा उगया के लग है लाजी बात करते हैं एक ही नीम के दात उनको थोट्स प्रश को तो अट लग तनी बार करते हैं कि एक दिन करते हैं ठोकें देते फिर दूसरे दिन करते हैं है फ़र दोके रगदेसा do पर तक रगड़ते रहते हैं एक टूथब्रेश को तो गंदा नहीं लगता और एक नीम का दात उन में कह रहा हूं हफते पर रगड़ो तो गंदा लगता तो उस लड़के ने जानते हैं क्या जवाब दिया सच में राजी भाई हमारा दिमाग को एकदम उल्टा हो गया है तो इजसी वरी देग के बाद पतनी मुह फिर लेती है कि कैसे को इनकी सास में बद्बू आती तो उसकी सहेली कहती है चल मेरे साथ है दोनों डॉक्टर के पास जाते हैं रहे कॉल गेट का सुरख्षा चक्र तो अपनाया देई हैं सास में बद्बू तो आएगी पिर उनके घर जानते हैं इसका मतलब क्या है इसका मतलब है कि दो पती पत्नी अगर कॉल गेट नहीं करेंगे तो दूर दूर रहेंगे कॉल गेट करेंगे तभी नजदीक आएंगे अब आप मुझे बताईए कि इससे बड़ी इडियोसिटी कोई दूसरी हो सकती है बारतिय संस्कृती में पती-पत्नी का रिष्टा परस पर प्रेम पर विश्वास पर सद्भाव पिटिका होता है टेलिवीजन सिका रहा है कि नहीं कॉल गेट पेस्ट पिटिका हुआ है और इसलिए इस 100% इडियोसिटी से बाहर आजाईए फाइदा जानते हैं क्या होगा अगर आप लिमड़ा का दातुन खरीदे हैं हम सब एक साल में कितना पेस्ट खरीदते हैं मालूम है सारे देश में 200-200 करोड़ रुपए का पेस्ट खरीदा जाता साल बर अगर ये 200-200 करोड़ का लिमड़ा का दातुन खरीदना शुरू कर दें तो इस देश के कितने गरीबों को काम मिल जाएगा और तब आप कहेंगे राजी बाई अगर हम सब लिमड़ा का दातुन करना शुरू करें तो नीमका जाड़ तो खतम हो जाएगा तब मैं आपको एक दूसरा फॉर्मूला दे के जा रहा हूं कि आपका जब जनम दिन होता है न तो क्या करते हैं केक लेके आते हैं मुंबत्त तो आप अगर मुझे से पूछें कि राजी बाई जनम दिन कैसे मनाएं तो उसका बेस्ट फॉर्मूला में आपको देखे जा रहा हूं जब भी आपका जनम दिन आए तो संकल्प करिए कि हम हमारे जनम दिन पर एक नीम का जाड़ लगाएंगे और मान लीजिए आपके पचास जाड़ लगेंगे और एक नीम का जाड़ जब बन जाता है तो साल भर में 15 लाक रुपई की ओक्सिजन देता है एक नीम का जाड़ तो हमने अगर पचास नीम के पेड़ लगाए अपने हर जनम दिन पर तो पचास इंटू 15 लाक माने कितना कितना कोई एक बोले नहीं सुनाई दिया एक कोई एक सिंगल साड़े साथ करोड साड़े साथ करोड रुपई की ओक्सिजन किसने दी हमने जो नीम का जाड़ लगाया अब मैं अगर आप से ऐसे कहूं कि साड़े साथ करोड रुपया देश को दान करिये आप कहेंगे है ही नहीं हमारे पुर्ष और अगर मैं ये ऐसे कहूं कि साड़े साथ करोड रुपई की आकसीजन दान करिए वो हम सब कर सकते हैं एक एक नीम का जाड़ लगाएं तो आपके देश में दातून की भरमार हो जाएगी और दातून की भरमार के साथ-साथ आकसीजन इतनी इफर लगाएं और अपने हर जनम दिन पर लगाएं हिंदुस्तान की यह जो पर्यावरण की समस्या है इसका भी समाधान हो जाएगा और यह जो 200-200 करोड रुपए बरबाद हो जाते हैं टूठपेस खरीदने में वो बच जाएंगे और ऐसे ही एक आखरी सुझाओ और एक परदेशी कंपनी आई है वो पानी भेजती है पैपसी कोला कोका कोला थमसप लिमका सिट्रा और यह जितना पानी है ना सबकी बोतल पर आपको माल कारबंडा यॉक्साइड मेडिकल साइंस कहता है कि कारबंडा यॉक्साइड को एक्जेल करना चाहिए और ऑक्सिजन इन्हेल करना चाहिए हम क्या करते हैं लहर पैपसी पीके कारबंडा यॉक्साइड अंदर ले जाते हैं माने दोस्तों जो लहर पैपसी वो सचमें जहर और ये जहर पैपसी क्यों है क्योंकि इसमें कारबन डाय चाइड है दूसरी दो चीज़ें और हैं जो बहुत खतरनाक हैं सोडियम गलूटामेट और पोटेशियम सॉर्बेट ये दोनों जहर हैं दोनों कैंसर हैं और ये कितना खतरनाक हो सकता है उसका एक दाखिला मैं आपको दू एक साल पहले मैं आया था Grant Road के एक College में मेरा व्याख्यान हुआ तो वहाँ के Principal ताब ने मुझे बताए कि राजी भाई हमने competition किया था मैंने क्या competition किया पेपसी कोला पीने का competition किया मैंने का परिणाम क्या निकला तो कहने लगे हमारे दो student थे वो final round में पहुँच गए तो final round में पहुँच गए तो मैंने का क्या उन्होंने शूर वीरता दिखाई कि एक धंटे में एक लड़के ने 9 बोतल पिया और दूसरे ने 8 बोतल पिया मैंने का फिर क्या हुआ उसके बाद कि दोनों मर गए मैंने का फिर आपने क्या किया कि हम डॉक्टर को लेने गए उन लड़कों को लेकर डॉक्टर के पास गए डॉक्टर ने का कि इतना Sacramento डायोकसाइड पी लिया है कि अब यह बच नहीं सकते तो मैंने का फिर आपने क्या किया कि तब से हमने हमारी कैंटीन में पैपसी और कोका कोला बंद करा दिया मैंने का प्रिंसिपल साथ आपको अकल तो आई लेकिन तब आई जब आपके दो स्टूडेंट मर गए ये इतना खतरनाक जहर है और एक बार मैंने एक्सपरिमेंट किया पैपसी कोला पे मेरा एक दांथ तूट गया तो मैंने क्या किया उसको पैपसी कोला की बोतल में डाल दिया नौ दिन के अंदर पूरा दांथ डिजॉल्व हो गया ये जो दांथ होता है न ये इतनी कड़ी चीज है कि मिट्टी में दवा दीजिए एक साल तक गलता नहीं है ये ऐसे का ऐसे ही निकलाएगा लेकिन वो दांथ नौ दिन के अंदर पैपसी कोला में गल गया क्यों क्योंकि जहर है उसमें और मैंने कहा कि जब दांथ इसमें गल सकता है तो पेट का क्या क्या गलेगा जब आप उसको पी रहें और तब लोग पेपसी जब पीते हैं कोका कोला पीते हैं तो मैं लोगों से पूछता हूँ मैंने कभी पिया नहीं कभी कभी मैं मेरे दोस्ते कहता हूँ कि भाई तुमको क्या लगता है जब तुम पेपसी पीते हो तो कहता है राजी भाई नाक में संसनी होती है दिमाग में स से नहीं होती है घटी घटी डखा रहे आती मैंने काई को पी रहे हूं फिर भाई इतनी प्रॉबलम हो रही है फिर भी बोटल पर बोटल चड़ाए चले जा रहे हैं क्यों पी रहे जारे हैं मालूमन सचिन तेंदुलकर कहता है अधरुद्दीन कहता है शारुक खान कहता है आमिर खान कहता है जुई चावला कहती है एश्वर रॉय कहते है और ये सब क्यों कहते हैं जानते हैं लाखों लाखों करोडों करोडों की रिश्वत मिलती है इनको पैपसी कोला से सचिन तेंदुलकर हर साल पैपसी कोला से 70 लाख रुपया लेता है इसके लिए उसका धंदा करता है ये शारुक खान और आमिर खान ये एक एक करोल लेते हैं इसलिए पैपसी कोला का धंदा करते हैं ये जितने किरकेट के खिलाडी हैं जिनको आप नैशनल प्लेयर कहते हो ये सब विदेशी कमपनियों के एजेंट हैं दोस्तों हर एक किरकेट खिलाडी जो टीशर्ट पहनता है उस पेपसी लिखा रहता है विल्स लिखा रहता है अब आप पूछिए ये प्रशन कि ये तो हिंदुस्तानी लोग हैं विदेशी कमपनी की विग्यापन क्यों कर रहा है तो आपको पता चलेगा कि ये बड़े-बड़े गद्दार लोग है सचिन्त एंदुल करकर को हर महीने पचास हजार रुपए पगार मिलती हमारे खून पसीने की कमाई से ये पगार हम उसको क्यों देते हैं क्रिकट खेलने के लिए उसमें भी उसका पेट नहीं भरता तो विदेशी कमपनी का विग्यापन करता ये नेताई देश बेचने में नहीं लगे हुए ये क्रिकट के खिलाडी भी देश बेच रहे हैं और ये रात दिन जानते हैं क्या हो रहा हिंदुस्तान की क्रिकट टीम दो ही कमपनियों का सबसे ज़्यादा विग्यापन करती है पैपसी कोला या विल्द और ये दोनों कमपनिया क्या नुकसान कर रही है पैपसी कोला हिंदुस्तान से हर साल 240 करोड रुपे कमा कर ले जाता है अमरीका गहर बेचते हैं और यहां से 240 करोड अमरीका चला जाता है और उस 240 करोड में क्या हो सकता है आपको मालूम है हिंदुस्तान के दो लाख गाओं को पीने का पानी मिल सकता इस देश में आदादी के पचास साल के बाद दो लाख गाओं में पीने का पानी नहीं है ये सरकार के आंकड़े मेरे नहीं और करोड़ो करोड़ो लोग पीने के पानी से प्यासे गुजरात में मैंने मेरी आँखों से देखा है कच्छ में इतनी जबरजफ पानी की कटो कटी है कि एक एक घड़ा पानी लेने के लिए पंदरे पंदरे किलो मीटर बहने पैदल चल कर जाती है एक एक गाउं मैंने देखा है जहां चार-चार दिन में एक बार पीने का पानी आता है तमिल नाडू और करनाटिक में पीने के पानी की इतनी कटो कटी है कि दोनों देश दोनों प्रदेश जगड़ा करने को तयार कावेरी का पानी हमको मिले के हमको मिले सारे देश में दो लाग गाओं में पीने के पानी की भयंकर कटो कटी है तो हमारी सरकाने क्या कर रही है उन दो लाग गाओं में पीने के पानी की कोई व्यवस्ता नहीं है पैपसी कोला गाओं गाओं में बिकवा रहे हैं और ये जो पैपसी कोला का पैसा हम दे रहे हैं जो अमरीका चला जाता है 240 करोड रुपिया अगर ये ना जाए अमरीका माने इस देश में पैपसी कोका कोला जैसे बंद हो जाएं तो इस देश में लाखों गाओं को पीने का पानी मिल सकता है और यही देश की सची इस देश और तब आप कहेंगे और मैं आपको एक फॉर्मूला दे के जा रहा हूं कि जब भी आपके हाथ में पैपसी या कोका कोला की बोतल आए तो आप पहले हिंदुस्तान के उन करोड़ों भाई बहनों का चेहरा याद करिए जिनको पीने का पानी मिलता और आप पैपसी और कोका कोला पी रहें तो आपको आपके हाथ कांप जाएंगे कि मैं इतना बड़ा नेशनल क्राइम कर रहा हूं कि देश में पैपसी कोका पी के करोड़ों रुपया अमरीका भेज रहा हूं और कितना पैसा आप इस कंपनी को देते हैं पैपसी की एक बोतल सतर पैसे में तैयार होती है और बजार में साड़े आठ नौ रुपय की बिखती है अंदाज अलगा ये कितना पैसा हम देते हैं तो जब आपके हाथ में पैपसी और कोका कोला आए तो करोड़ों भाई बहनों को याद करिए जिनको पीने का पानी नहीं मिलता और फिर भी आप अगर पैसी और कोका कोला पी ले तो आप से बड़ा गद्दार इस देश में कोई दूसरा नहीं है ये मेरा फॉर्मूला और एक दूसरी बात आपसे और कहके जा रहा हूं कि जो लोग इस देश में पैसी कोला कोका कोला की बिक्री बढ़ाने में लगे हुए उनको मैं बहुत बड़ा गद्दार मानता हूं और ये सारे के सारे नैशनल किर्केट प्लेयर इसी काम में लगे हैं तो आप कम से कम इनको एक चिट्थी तो लिखो कर तुमको हमने किर्केट का खेल खेलने के लिए कैप्टेन बनाया अब तुम पैपसी कोला बेच रहे हो और पैपसी कोला बेचते बेचते अब जूता बेचना चालू कर दिया उसने एक्षन का कितने शर्म की बात है कि आपके देश का नैशनल क्रिकेट कैप्टेन जूता बेच रहा और एक्स क्रिकेट कैप्टेन कपिलव नाया जूते भी सांस लेते हैं और इनको मालूम नहीं है कि जब जूते सांस लेते हैं तो भारत मता की सांस निकल जाती ये जूते बेचने वाली जो विदेशी कमपनिया आई हैं हिंदुस्तान से सेक्रो करोल रुपए कमा कर ले जाती हैं उसका नतीज़ा जानते हैं क्या होता है हिंदुस्तान के लाखो लाखो मोची बरबाद हो गए जिनका जूता नहीं विकता बजार में लाखो लाखो मोची बरबाद हो गए मेरे अपने इलहाबाद शहर की बात में कर रहा हूँ मैंने सर्वे कराया जब से बाटा कमपनी का जूता बिकना शुरू हुआ मेरे शहर में 14,000 मोची बेकार हो गए मेरे अपने शहर में पहले वो जूटा बनाते थे और बेचते थे गाओं गाओं में एक मोची होता था उसका जूटा बनता था और बिकता था अब उस मोची का जूटा कोई नहीं खरीटता था सब बाटा का लगा रहता है तेंदुलकर का या कफिल देव का माने जो देश में नेशनल क्राइम कर रहे हैं उनको हमने अपना हीरो बना रखा और एक दूसरी बात और बताऊं तो आपको ख्याल आएगा कि ये लोग कितना बड़ा देश के साथ धोका कर रहे हैं एक कंपनी है उसका नाम ह अपना विग्यापन दे नहीं सकते तो यह क्या करते हैं किर्केट की सीरिज स्पांसर करते हैं विल्स कप करवाते हैं या पैपसी कप करवाते हैं तो उसमें क्या होता है बार बार टैली वीजन पर उनका जाहिरात आता है कैसे आता है आपने देखा है जिस क्रिकेट के मैद लेकिन उस पे विल्स का स्टीकर लगा रहता है। क्यों? क्योंकि आप जितनी देर देखेंगे आपकी आँखों में विल्स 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 पढ़ा जाएगा। फिर क्या होता है? कि क्रिकेट के खिलाडी जिस एंड से बॉल फैकते हैं उस तरफ भी विल्स लिखा रहता, दूसरे तरफ भी विल्स लिखा रहता, मैदान में चारो तरफ विल्स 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 ही लिखा रहता, फिर उसके बाद क्या होता है? जो खिलाडी बल्ला लेके खे पकांसर कर दी उसका नतीज्दा क्या हुआ सारे देश में विल्स्की बिख्री बढ़ गई कितनकी बनाती है एक साल में 40 नब्वे अरफ किए बनती है और नब्सिग्रेट बनती है तो कभाड़ा क्या ओता डेश का इस कमपनी की जब 500 सिग्रेट बनती है तो एक पेड़ उसमें कट जाता है और एक पेड़ कटने का माने 55 रुपए की ऑगसीजन का नुक्सान और ये कंपणी जब 90 अरब सिग्रेट बनाती है तो इस कंपणी के सिग्रेट बनाने के कारखणों के लिए 1400 करोड़ पेड़ हर साल कटते हैं अब वो जो 1400 करोड़ पेड़ कट जाते हैं हर एक पेड़ 10-15 लाख रुपई की ऑक्सीजन देता है और वो रुपई की ऑक्सीजन खतम हो जाती है और उसके बाद एक तमाशा और होता है कि जब 90 अरब सिग्रेट जलती है तो उसमें से कारबन डाई और कितनी निकलती है 90 अरब सिग्रेट को अगर जलाया जाए तो 46,000 मीट्रिक तन जहरी ली गैसें उसमें से पैदा होती है तो एक बाजू में काक्सीजन की बरबादी दूसरे बाजू में 46,000 मीट्रिक तन जहर पैदा हो रहा और उस जहर को पी रहे हैं हम सब जो सिग्रे इतना बढ़ा दिया कि कोई सिग्रेट बेचना मुश्किल हो गया उनी सिग्रेट कमपनियों का जाहरा तो इनको आप इंडियन कहते हो ये नैशनल लोग हैं ये तो दिस ठाली में खाते हैं उसी में छेद कर रहे हैं और दुरभाग इसे इनी का मैच देखने के लिए हम टि करमचारी काम नहीं करते इस्टुडेंट्स कॉलेज में नहीं आते कोई काम नहीं होता या तो टीवी पे बैठे रहते हैं या कमेंटरी सुनना चालू कर देते हैं और वो कमेंटरी और टीवी के सामने जो नहीं बैठ पाते हैं वो मैदान में चले जाते हैं और हर दिन इस 2.500 करोड रुपए का National Loss होता एक दिन के मैच में हजारों करोड रुपए का दूसरा नुकसान है 2.500 करोड का हमारा राष्ट्रिय नुकसान है एक दिन का और हम 5-5 दिन के मैच देखते और वो मैच देखने से पता नहीं क्या मज़ा आता है कई बार मैं लोगों से कहता हूँ कि मैच देखने से अच्छा तुम खेल लेते तो शरीर में शायद सक्ती आ जाते बैठे बैठे इडियेट बने हुए देख रहे क्या कहते हैं हरे साला आउट हो गया अभी मैं जाता तो ऐसे मारता तो बल्ला लेके पहुंच क्यूं नहीं जाते वहां और तब इसके साथ जुड़ी हुई एक आखरी बात कि ये क्रिकट का खेल इस देश में कौन लेकर आया अंग्रेज लेकर आया और अंग्रेजों ने इस देश में क्रिकट का खेल प्रचारित क्यों किया इस देश की बरबादी के लिए दुनिया के जो इंटेलीजेंट देश है कोई क्रिकट नहीं खेलता अमरीका में क्रिकट नहीं होता जर्मनी में क्रिकट नहीं होता फ्रांस में क्रिकट नहीं होता जापान में क्रिकट नहीं होता चीन में किर्किट नहीं होता साउथ कोरिया में किर्किट नहीं होता मलेशिया इंडोनेशिया में किर्किट नहीं होता और जितने देशों में किर्किट नहीं होता वो सब इस समय बहुत उंचे देश हैं अर्थ व्यवस्था के हिसाब से और जिन जिन देशों में किर्किट का खेल खेला जाता है सब का कबाड़ा हो रहा है दुनिया में सिर्फ बारे देश हैं जहां किर्किट खेला जाता है उन सब देशों की हालत देख लीजिए एक से एक बदतर है तो आप ये कर क्या रहे हैं काहे का मोह पाला है आपने ये किरकेट का और तब मैं आपसे ये कह रहा हूं कि ये पैपसी बिल सिर्फ इनका बहिशकार मत कीजिए इन किरकेट खिलाडियों का भी बहिशकार करें और इनको कम से कम एक चिट्थी लिखिए कि हमने तो तुमको देश के खेलने के लिए बनाया था, तुम तो गदारी कर रहे हो इस देश ने, और कभी-कभी मैं आपको बताऊं कि ये क्रिकट के खेल में हार जीत ऐसे ही नहीं होती, बाकाइदा रिश्वत दी जाती है और ली जाती है, इसलिए हारते हैं और जीतते हैं और कैसे खेलते हैं, आपने सुना होगा कि करप्शन नेता करते हैं, नेताओं से बड़ा करप्शन ये करते हैं, क्या करप्शन है मालू मैं? एक बार वेस्ट इंडीज और इंडिया का मैच हुआ कानपूर मैं, ट्राइंगलर किर्कट सीरिस थी, सेमी फाइनल मैच था, उस उस समय क्रीज पर खेल रहे थे, मनोच प्रभाकर और नयन्मों गिया, इन दोनों खिलाडियों ने जानते हैं क्या किया, टुक टुक करके पूरा खेल निकाल दिया, पंदरे ओवर विता दिये, और बारे रन बनाए, जीता हुआ मैच हिंदुस्तान हार गया, शाम को क्रिक कंपनिया स्पॉंसर करती है मैच को, ये सटा बजार में करोडों करोडों रुपय लगाती है, किर्किट दोस्तों अब खेल नहीं है, जुआ हो गया है, और उस जुए में करोडों करोडों रुपय का सटा लगता है बजार में, तो करोडों रुपय का सटा लगाया पैपसी को लाने और इन कमपनियों सटा किस बात पर लगा था कि फाइनल में वेस्ट इंडीज की टीम पहुंचेगी और अगर उस मैच में हिंदुस्तान जीत जाता तो उनका करोड़ों रुपया डूब जाता इसके लिए उन्हों ने दोनों खिलाडी को रिश्वत खिलाई और उन् संद्रचूर साहब की अध्यक्षिता में कमेंटी बनी है उसकी रिपोर्ट अभी आएगी आपकी आँखें फट जाएंगी कि हो क्या रहा है इस देश में हम जिसको मनुरंजन का खेल कह रहे हैं वो इस देश का कितने सैकडों करोड रुपई की बरबादी कर रहा है विदेशी कमपनियों का बहिशकार तब हो सकता है जब आप अपने अपने घर का टेलिवीजन बंद कर दें क्यों क्यों कि विदेशी कमपनियों की जतनी जाहिरात है वो टेलिवीजन के माध्यम से और रात दिन हमको ये जाहिरात सुना सुना के वो सामान खरिदवाते हैं ह जिनके घर में डिश अंटी ना नहीं उन्होंने केबल कनेक्शन ले लिए है, सब एक ही जवाब देते हैं, राजी भाई मनोरंजन करना, तो मैं कहता हूँ ठीक है भाई मनोरंजन करिये, तो मनोरंजन करते हैं तो क्या देखते हैं, घर के छोटे-छोटे बच्चे, उनके गंबीरता से सुभी चीज बड़ी है मस्क मस्क और कभी कभी मैं आपसे पूछूं अगर दिल पे हात रखके बताईए कि चोली के पीछे क्या है ये गाना आपका मनुरंजन करता है या चीज बड़ी है मस्क मस्क ये गाना आपका मनुरंजन करता है और अगर ये गाना आपका हिम्मत है जो अपनी बड़ी बेहन के सामने ये कह सके कि तू चीज बड़ी है मस्तमत और दोस्तों ये गाने आपका मनुरंजन नहीं कर रहे हैं ये गाने आपका चरित्र खलाथ कर रहे हैं वो चित्रा हार नहीं है वो चरित्रा हार है और जिसको मनुरंजन के नाम पर आपने अपने घर में बुला लिया है ये टेलिविजन आपका मनुरंजन नहीं कर रहा है आपके मन में एक अजीब तरह की वल्गैरिटी और आपसीनिटी को जनम दे रहा है और दुनिया में दो बहुत खता होती है एक बीमारी होती है जिसको सेक्स की वल्गैरिटी मैं कहता हूँ रात दिन ये टेलिविजन आपको जो कुछ दिखाता है वो सेक्स की वल्गैरिटी है और ये सेक्स की वल्गैरिटी देखते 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 एक दिन हिंदुस्तान के नव जवान नविवतियां भी वही करने लगते हैं, जो उस पर दिखाते हैं। क्या हो रहा है हमको, कहां जा रहे हैं हम। इस भारतिय समाज में, भारतिय संस्कृती में, बच्पन से हमको सिखाया जाता है इस पर दोट रहे हैं, तो यह जो कुछ आप टेलीवीजन पर देख रहे हैं, वो आपके चरित्र को बरबाद करने की एक साज़िश है। और यह साज़िश किसने बनाई हैं? यह विदेशी कमपनियां जानती हैं कि हिंदुस्तानी माटी में, नौजवानों में इतनी खुमारी है कि कोई विवेकानंद हो जाता है, कोई दयानंद हो जाता है, कोई तिलक पैदा हो जाता है, कोई भगत सींग हो जाता है, तो अगर तिलक पैदा हो गया, भगत सींग हो इन मैंसे कोई विवेकानंद ना बनने पाए और आपके सामने आदर्श क्या रखा जाता है आपके सामने विवेकानंद का आदर्श नहीं रखा जाता नालाईक, संजेदफ्त और शाहरुख खान जैसे लोगों के आदर्श रखे जाते हैं और ये कितनी खतरनाक व्यवस्था है कई बार मैं लोगों से पूछता हूँ छोटे छोटे बच्चे तीन-तीन साल की उमर से चार-चार साल की उमर से पांच-पांच साल की उमर से यही सब देख रहे हैं और ये छोटे-छोटे बच्चे अगर रोज दिन में चार गंटे पाँच गंटे टीवी देखें और सिनेमा देखें जानते हैं क्या होगा 20 साल की उमर तक पहुँचते पहुँचते हर बच्चे को कम से कम 30,000 बार मरडर के स्थीन दिखाये जाएंगे हर फिलिम में मर्डर हर एपीसोड में मर्डर हर एपीसोड हर फिलिम में वाइलेंस हर एपीसोड में वाइलेंस हर एपीसोड में मारा मारी काहे को इतनी मारा मारी दिखाते क्यों इतनी वाइलेंस हमको दिखाई जाती पता है क्यों हिंदोस्तान में सबसे ज़्यादा वाइले से नफरत की जाती ये देश अहिंसा वाला है इसलिए भारतिय संस्कृति को बरबाद करना है तो अहिंसा की जगे हिंसा को लाना पड़ेगा तो वह हिंसा हर आदमी कैसे करेगा हर आदमी तब हिंसा करेगा जब बार बार हिंसा देखेगा और ये बार बार की जो हिंसा हम जानते हैं क्या होता मर्डर देखते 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 मन की दया खतम हो जाती है करुणा खतम हो जाती है और हमारे देश में कहावत कही जाती है दया धर्म का मूल है माने जब दया ही नहीं होगी में, धरम कहां टिकने वाला है, तो वो सीधा आकरमण आपके धरम पर ए, ये वायलन्स बहुत ही खतरनाक चीज होती और उसके साथ दूसरी खतरनाक चीज होती है सेक्स की वल्गैरिटी, ये सेक्स में ये सेक्स की बल्गैरिटी की कितनी बर्बादी आई है एक ही उधारन ताजा ताजा आपको देना चाहता हूं तीन चार दिन पहले एक अख़वार निकला गुजरात समाचार गुजरात समाचार के दूसरे नंबर के पेज़ पर एक ख़बर है क्या खबर है ब्रिटेन में ग्यारे साल का बच्चा पिता बन गया है और ब्रिटेन में अगर ग्यारे साल का बच्चा पिता बन गया है तो उसके पतनी की उमर क्या है मालूम है पंद्रे साल पंद्रे साल के बच्चे जिनकी उमर स्कूल में जाने की है कॉलेज में जाने की है कि मम्मी पापा बनने की ह और ये ग्यारे साल और पंदरे साल के बच्चों को माँ और पिता बनने का नुस्खा किसने दिया है किसने फॉर्मूला दिया है उनको वो टेलिवीजन से आया है सिनेमा से आया है तो वो कहते थे कि राजीब भाई सबसे बड़ी प्रॉबलम है कि हमारे देश में दस साल की, बारे साल की, चौदे साल की बच्चिया माँ बन जाती ये सबसे बड़ी प्रॉबलम और शादी करने की उम्र आते आते कोई लड़की दस बार अबॉर्शन कराती है संयम वाला जीवन होता है, ये हर धर्म कहता है इस देश में, इसलिए विद्यारतियों को घुरकुल में जाना पढ़ता था ताकि 25 साल तक संयम के साथ आप सिक्षा ग्रेड करिए, वो संस्कृति उनको नहीं आती और उसके बाद आज उनके हाँ प्रॉब्लम इतनी जबरजस्त हो गई है कि बिना शादी के पैदा होने वाले बच्चों को रखें कहां तो बिना शादी के पैदा होने वाले बच्चों को रखने के लिए ही, उनके देशों में कॉन्वेंट स्कूल खोले गए Convent School'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o है दोनों सोभागे से एक बार मेरे दोस्त बने थे चार साल पहले की बात है मैं एक बार एक international conference में गया था बॉन में फिर Frankfurt में वहां मेरी उनसे मुलाकात हुई अभी वो दोनों व्यक्ति अमरीका की सरकार के कमीशन के चेर्मेन है वो कमीशन कर क्या रहा कमीशन को जिम्मेदारी दी गई है कि पिछले 35 साल में टेली वीजन से अमरीका में क्या नुकसान हुए है इसका अध्यन करो तो कमीशन की पहली रिपोर्ट आई है वो रिपोर्ट क्या कह रही है 90 मिलियन अमेरिकन यूद्स आरे स्पॉल्ड ज्यू टू टेलेविजन और सिनेमा नौ करोड अमरीकी नौजवान बर्बाद हो गए हैं टेलेविजन और सिनेमा देखकर नौ करोड अमरीका की कुल आबादी कितनी है 27 करोड 27 करोड आबादी में से 9 करोड बिलकुल बरबाद हो चुके है और उन 9 करोड बच्चों की बरबादी कितनी है हर पहला और दूसरा बच्चा सीजो फ्रेनिक हो गया है पागल हो गया है और वो पागल पन सेक्स का पागल प आप उसका अंदाजा नहीं लगा सकते हैं यहां से दिखने में लगता है कि अमरीका बहुत उंचा देश है बहुत तरक्की वाला देश है आपको मालूम नहीं है अमरीका दुनिया में वो देश है जहां एक मिनट में सबसे जादा बलातकार होते हैं बहनों के ऊपर एक मिनट में सबसे ज़्यादा मॉलेस्टेशन के केस अमरीका में होते हैं और अमरीका में कुछ शहर तो ऐसे हैं जहां शाम को छे बज़े अगर कोई लड़की निकल जाए तो लौटने वाली कितने लोग उसके साथ गैंग रेप करेंगे उनको खुद नहीं पता रहता यहतनी हैवानियत और इतना राक्षचासी पन कहां से आ रहा है वह टेली विजन सिखा रहा है वह सिनेमा सिखा और वह टेली विजन और सिनेमा अब हमारे देश में आ रहा है जो बरबाद कर चुके